नमस्कार दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं UPCHO 1800 Post Recruitment के न्यू अपडेट के बारे में तो दोस्तों जैसा कि आपको पता है UPCHO 1800 Post के लिए यहाँ पर मार्च में अपलीकेशन का जो को आपिस्ली अड्वर्टाइजमिंट तहा यू उसको जारी किया गया था एन एचेम की ओर से यूपी-ंएचेम की ओर से तो इसमें जो केंडिोन थे ब्यस्ति नर्सिंग पोश्ट ब्यस्ति नर्सिंग वही अपलाई कर सकते थे जेनाम केंडियर्स को इसमें माउका नहीं दिया गया था दोस्तों तो यहां पर सबसे बड़ी जो इसकी सर्द थी यू पीछ यहां पर जो भी नर्सिंग के उनके पास यहां पर सर्टीपिकेट होना यहां पर जरूरी था दोस्तों और जो सर्टीपिकेट था तो यहां पर उनको पर रसानी हुई थी अपलाई करने में तो उसके बाद यहां पर कुछी दिन बाद यहां पर जो वेकेंसी थी उसको यहां पर क्लोज कर दिया गया था फर्दर अपडेट आने तक तो फिर यहां पर यहां पर यहां पर बहुत ही बड़ी अपडेट यहां पर आ गई है दोस्तों तो इसमें हम आपको सबसे पहले बताएंगे कि जो भी केंडियर्स यहां पर फार्म को भरे थे अपलाई किये थे यूपी सीच चो अठारा सो उनके पास एनेचेम की और से कोई इमेल या फिर कॉल जरूर आई होगी तो दोस्तों यहां पर आप देख सकते हैं जो इमेल आई ह है उसको हम आपको दिखा देंगे और आपको बताएंगे कि जो इनेचेम की साइट पर अपडेट आया है उसको भी बता देंगे अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें तो चलिए हम आपको दिखाते हैं जो ऑफिसली and family welfare government of UP तो इस पर आप देखेंगे थोड़ा सा नीचे जाएंगे तो यहाँ पर new update आ चुका है दोस्तों candidates who applied for 1800 vacancies of CHO in March 2021 may go through their registered email for filling details on hour before 15-6-2021 तो यहाँ पर जो update आई है इसमें बताया है कि ऐसे candidates जो कि यहाँ पर March में CHO 1800 vacancies के लिए apply किये थे ओ अपना जो register email था उसको यहाँ पर देख सकते हैं उनका मतलब उनके email पर एक mail आया हुआ है उसको वहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर 15-6-2021 तक यहाँ पर उसमें जो भी fill करना है update जो करना है details उसको कर सकते हैं तो यहाँ पर हम आपको इसको open करके दिखा देते हैं सबसे पहले तो दोस्तों लिंक पर क्लिक करने पर एपेज open होकर आपके सामने आ जायेगा जिसमें लिखा है अठारा सो बगेंसी साफ community health officer under NHM UP तो इसमें भी वही लिखा है candidates who applied for अठारा सो बगेंसी आप CHO in March 2021 may go through their register email for feeling details on our before dated 15-6-2021 तो हम सबसे पहले आपको यहाँ पर दिखा दें कि NHM की ओर से जो email आया है candidates के पास जिन्होंने apply किया था व्यूपी CHO 1800 के लिए तो उसमें हम आपको दिखाएंगे कि क्या email आया था तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं जो mail यहाँ पर आया हुआ है इसको हम थोड़ा सा आपको जूम करके दिखा देते हैं दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं बिल्कुल लिखा है application for the post of community health officer यहाँ पर email आया हुआ है दोस्तों जिन candidates ने यहाँ पर apply किया था इसमें लिखा है dear candidates as you have already filled the online application for the post of CHO under the आईश्मान भारत स्कीम National Health Mission UP you are requested to kindly re-register and furnish details on the below mentioned link तो यहाँ पर इन्होंने एक link दे रखा है तो इस पर click करके आपको यहाँ पर re-register करना होगा आपको अपने एको means जो candidates यहाँ पर apply किये हैं उनको इस link पर जाकर यहाँ पर जो link दे रखा है आप बिल्कुल भी जो candidates यहाँ पर है तो यहाँ पर link open करने के बाद इस link पर जाने के बाद यहाँ पर जो candidates 19-20 batch के हैं जिनके पास CCS certificate है उन्ही का यहाँ पर open हो रहा है जो email and password डालने पर जो यहाँ पर details आपके सामने open होगी तो दोस्तों यहाँ पर जो old BSC nursing या फी post BSC nursing के student थे यहाँ पर उभी उनका re-registration नहीं हो पा रहा है और यहाँ पर सबसे बड़ी जो बात है कि genome candidates को इस vacancy से पूरी तरह से out कर दिया गया है यहाँ पर जब vacancies का advertisement आया था तो उस time यहाँ पर genome candidates and BMS candidates score तक भी गये थे बट फिर भी जो vacancies है इसको यहाँ पर अंदर से ही fill कर दिया जा रहा है यहाँ पर बीना कोई update दिये हुए दोस्तों इसमें genome candidates को बिलकुल पूरी तरह से हटा दिया गया है and सबसे बड़ी बात की जो old batch के BSC nursing students हैं जिनके पास experience भी है और knowledge भी है उनको भी यहाँ पर मौका नहीं दिया जा रहा है only 19-20 batch के ही student यहाँ पर जो CCS certificate जिनके पास है वही इसमें apply कर सकते हैं दोस्तों तो यह बहुत ही गलत कर रही है यूपी government जो nursing student हैं उनके साथ दोस्तों तो इसके खिलाब हमको आवाज उठानी चाहिए बिल्कुल तो यहाँ पर दोस्तों अगर कोई भी अपडेट निकल के आती है तो हम आपको अपडेट कर देंगे दोस्तों अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब